किस्टन नमर वन कराद सम अपड़ा स्कॉाइर्स ऑफ टू कॉंसेक्यूटिव और पोजेटिव इंटीजर इस 394 फाइंडेम यहां वह लाए कि दो कॉंसेक्यूटिव और पोजेटिव इंटीजर के स्कॉाइर का सम है 394 तो बताएगे कि वो इंटीजर कौन कौन होगा यहां पर देखें कॉंसेक्यूटिव और पोजेटिव इंटीजर बोला है जैसे अगर पहला पोजेटिव इंटीजर जो और बला अगर थिरी रहेगा तो सेकंड कॉंसेक्यूटिव और पोजेटिव इंटीजर हो जाएगा 5 अगर पहला रहेगा 7 तो सेकंड बला कितना हो जा गर पहल्या एट करेंगेmi लnet करेंगेंगे इसे परिङशे इसे आप पहल्या इंति आ हो जाएगा। तो यहां पर देखिए पहला x है, तो second हो जाएगा x plus 2, तो यहां पर यह हो गया x plus 2, अब देखिएगा according to question, question में क्या बोला था, यहां पर बोला था कि दोनों consecutive positive integer की square का sum है 394, तो यहां पर दोनों का square करिए, तो यह हो जाएगा x square, और यहां पर इसका करिएगा, तो यह हो पलश 2 का whole square, और यहां पर दोनों के square का sum है, वो है 394, तो इसका sum इक एखिएcertävर का, अब यहां पर देखिए, यह हो जाएगा x square, और यहां a plus e okay whole square पर इसको टोड़िए, तो यहां पर देखिए, x square plus x square यह हो जाएगा 2x square plus 4x और इसको इधाल आके माइनस करिए ति यह हो जाएगा minus 390 equal to 0 अब यहांसे दो common ले लिजिए ति यहांपे बज़ जाएगा x square plus 2x और यहांपे आएगा minus 195 equal to 0 ति यहांपे हो जाएगा x square plus 2x minus 195 equal to 0 यह 2 इधर आके 0.2, 0 हो जाएगा, अब यहां पर first last को multiply करें, तो यहां पर आएगा minus 195, इसको दो नमबरें break करना है, ताकि add करने पर plus 2 आए, अब multiply करने पर यह वलत नमा जाए, तो आप क्या करिए कि इसको factorize करें, यहां पर लगाएए 5 से 39, फिर लगाएए 3 से 13, तो यह त उट जाएगा, 15 और 13, काई कि 2 का difference चाहिए, तो 15 और 13 में यह तूटेगा, 15 और 13, और plus 2 चाहिए, तो यहां पर इसको negative करना होगा, तो भी न, दोनों को add करेंगा, तो plus 2 आजाएगा, तो यहां पर हो गिया, x square, plus 15 x, और minus 13 x, और यहां पर minus 195, equal to 0, common लिजे, यह दोनों से, यह दोनों से, तो यहां पर common लिजेगा, x, तो यहां पर बज़ेगा, x plus 15, और यह साइड common लिजेगा, minus 13, तो यहां पर भी बज़ेगा, plus x, और यह plus 15, equal to 0, अब यहां पर देखे, x plus 15 यहां भी है, और यहां है, तो इसको बाहर निकाल लिजे, तो x plus 15 बाहर निकल तो यहां पर रजाएगा X-13 एक्वल्टू 0 तो यहां पर हो जाएगा अब बारे- बारे से 0 पूट करेगे तो X-15 equal to 0 तो यहां पर हो जाएगा X equal to और इस साट हो जाएगा X-13 equal to 0 तो यहां पर हो जाएगा Xionar और X का दो भैलू आएगा 1-13 और 1-15 लेकिन यहां पर question में बोला था कि जो integer होगा वो positive integer होना चाहिए ठीक है तो जब positive integer होगा तो यह negative value तो होगा यह नहीं minus 15 होगा नहीं तो यहां से put करिए भेन x equal to 13 तो यहां पर हो जाएगा first और positive integer यह आप x माने थे और x का value आया 13 तो यहां पर हो जाएगा 13 and second consecutive or positive integer यह था x plus 2 तो यहां पर हो जाएगा 13 plus 2 तो यहां पर square करिए तो यह आजाएगा 15 तो यह आएगा 13 और second आएगा 15 यह दोनों लगातार भी है question number second यहां पर बोह रहा है the sum of the two numbers is 8 दो नमबर का sum है कितना तो 8 है and 15 times the sum of the reciprocal is also 8 और कह रहा है कि यह दोनों number के reciprocal का sum का 15 times भी 8 है तो वो number कौन कौन होगा वो बताइगे तो यहां पर देखिए दो number का sum 8 दे रखा चैसे यहां पर देखिए दो number का sum 8 है तो यदि पहला number 5 तो दुसरो number कितना हो जाएगा? 3 हो जाएगा? तो यहां पर दोनों मिलकर 8 आएगा और अगर पहला number 3 तो दुसरो number कितना हो जाएगा? 5 हो जाएगा? तभी 8 आएगा? अच्छा अब अगर पहला number 1 तो दुसरो number कितना होगा? तो यहां पर सोचिए तो इसे पहला नमबर 5 था तो दूसर नमबर 3 कैसे आया था इस 5 को 8 में से माइनस करिएगा तो भी नहीं यह 3 आएगा तो यहाँ पहला नमबर था 3 तो दूसर नमबर 5 कैसे आया तो इस 3 को 8 में से माइनस करिएगा 8 माइनस 3 तो 5 आजाएगा तो यहाँ पे भी पहला नमबर x है तो इस x को 8 में माइनस करिए तो यहाँ पे दूसरा नमबर आ जाएगा तो यह हो जाएगा 8 माइनस x यहाँ तक तो आपको कोई दिकतने होगा तो यहाँ पे लेट करिए तो यहाँ पे हो जाएगा लेट the first number equal to इसको x माल लिजी जब पहला नमबर x होगा यहाँ पे देखिए जब पहला नमबर x होगा तो दूसरा क्या हो जाएगा 8 माइनस x तो यहाँ पे second number को माल लिजी 8 माइनस x अब देखिए according to question क्या बोला था question में बोला था कि दो नमबर का sum 8 है and 15 times the sum of the reciprocal उस दोनों नमबर के reciprocal के sum का 15 times 8 के equal है तो यह दोनों नमबर के reciprocal का sum कितना होगा तो जिससे देखिए पहला नमबर का reciprocal हो जाएगा 1 upon x और दूसर नमबर का reciprocal हो जाएगा 1 upon 8 माइनस x reciprocal मतलब हो तो उल्टा जैसे अगर बोलेगा 2 by 3 का reciprocal क्या होगा तो यह हो जाएगा 3 by 2 उलट जाएगा उपर वाला नीचे और नीचे वाला उपर चला जाएगा तो यहाँ पर वह हुआ हुआ है हुआ x का reciprocal 1 upon x और 8 माइनस x का reciprocal 1 upon 8 माइनस x इसका sum हो जाएगा यह बोला यहाँ पर बोला था कि दोनों नमबर के reciprocal के sum का 15 times यहीं बोला है ना 15 times the sum of their reciprocal यह दोनों नमबर के reciprocal के sum का 15 times तो इसमें 15 से multiply करना होगा तो यह हो गया 15 times किसना के equal है तो यह 8 के equal है यहीं बोला था ना is also 8 तो यहाँ पर अब इसको calculate करिए यहाँ पर 15 को इधर लेके चलाए तो 15 multiply में है तो इधर आके divide में हो जाएगा और यहाँ पर LCM ले लिजिए जो हो जाएगा x into 8 8 minus x यहाँ पर x से x कटेगा तो आ जाएगा 8 minus x पलस 8 minus x से 8 minus x कटेगा तो बचेगा x आ एकस इंटो 1 एकस आइस साइड हो जाएगा 8 upon 15 यहाँ पर देखे x से x कट गिया तो उपर हम बच गिया 8 अनिचे में x से multiply करिए तो 8 x minus x स्क्वार आ इस साइड हो जाएगा 8 upon 15 यहाँ पर 8 से 8 कट जाएगा तो cross multiply कर लिजिए तो यहाँ पर हो जाएगा 15 equal to इसको 1 से करिएगा यहाँ चीज रहेगा 8 x minus x स्क्वार दोनों को इधर लाएगा तो x स्क्वार पलस हो जाएगा यहाँ निगेटिव है और 8 x माइनस हो जाएगा इधर पहले से था 15 तो यह रहेगा 15 equal to 0 अब यहाँ पर देखे फेक्टराइज करिए तो फर्स्ट लाश्ट को मल्टिप्लाई करिएगा तो 15 आएगा इसको दो नम्मरें ब्रेक करना है ताकि आइड करने पर minus 8 आजाए तो यहाँ पर 5 और 3 में टोड़िए और दोनों को कर देजिए निगेटिव तभी ना आइड करेगा तो minus 8 आएगा तो यहाँ पर हो जाएगा x square minus 5x minus 3x plus 15 equal to 0 अब यहाँ पर कॉमन ले लिजए यहाँ पर यह दोनों से तो x common हो जाएगा तो x minus 5 बचेगा और यहाँ पर minus 3 कॉमन हो जाएगा तो यहाँ पर भी x minus 5 बचेगा equal to 0 अब x-5 दोनों जगा तो इसको बाहर निकालिए तो यहाँ पे बज़ जाएगा x और यह सेर बज़ जाएगा minus 3 equal to 0 अब बारे बारे से 0 पूट करेए तो x-5 equal to 0 तो यहाँ पे हो जाएगा x equal to 5 और x-3 equal to 0 तो यहां पर हो जाएगा x equal to 3 तो यहां पर देखिए यहां पर हो जाएगा तो फर्स्ट नमबर आप x माने थे और x का भेलू है 5 तो यहां पर हो जाएगा फर्स्ट नमर 5 और सेकंड नमर क्या था तो यहां पर हो जाएगा 8-5 तो यहां पर आजाएगा 3 तो पहला नमर 5 आएगा तो दूसर नमर 3 आजाएगा अब इस साइड देखिए यहां पर फर्स्ट नमर x है और x का भेलू 3 है तो यह हो गया फर्स्ट नमर 3 और सेकंड नमर कितना होगा तो 8-6 तो यहां पर हो जाएग 8-3 तो यह हो जाएगा 5 यानि पहला नंबर 3 तो दूसरा नंबर 5 और यहां पर आया था पहला नंबर 5 तो दूसरा नंबर 3 लेकिन आप नंबर तो देख रहे हैं 3 और 5 नहीं आया ना तो यहां पर लिखिए Hence, the required numbers are 3,5 ठीक है यहां पर जो नंबर आएगा वो 3,5 आएगा भले 3 अगर 1st नंबर होगा तो 5 2nd नंबर हो जाएगा और 5 1st नंबर होगा तो 3 2nd नंबर हो जाएगा लेकिन नंबर तो रहेगा 3 और 5 ही Question number 3, यहां पर बोरा two numbers differ by 3, दो नंबर का difference है 3 and their product is 504 और वो दोनों नंबर का product है 504 तो करा find the number वो नंबर क्या क्या होगा यहां पर धियान दिजिएगा, यहां पर बोला दो नंबर का difference है 3, यहां पर difference दे रखा 3, तो यहां पर देखिए, यहां पर इसको ऐसे समझे, जैसे दो नंबर के बीज का difference है 3, तो जैसे अगर पहला नंबर 5 है, तो दूसरा नंबर कितना होगा, 8 होगा, तभी न दोनों क अगर पाच है तो दूसर नमर या तो उससे तीन ज्यादा होगा या तो उससे तीन कम होगा जैसे यहां पर पाच और आठ के बीच में कितना का रिफ्रेंस है तिरीका तो यहीं आपको समझाना चाहरे हैं कि यदि तीन का रिफ्रेंस है तो एक नमर यदि पाच है तो दूसर नमबर उससे तीन ज्यादा भी हो सकता है या फिर दूसर नमबर उससे तीन कम भी हो सकता है यह चीज़ आपको समझ आना चाहिए अगर यह आ गया तो अच्छा बात है और यहीं पर अगर माली जे पहला नमबर एकस है ठीक है तो दूसर नमबर कितना हो जाएगा दूसर नम्बर एकनां तो हो जाएगा इससे तीन कम्न टो एक dual फाइब तो दुत थी हम यहां पर दोनु केस लेकर आपको भना कर दिखाएंगे दोनों से अंसर से अएगा कोई फरक ne पड़ेगा करेगा ऑन इatus ते equal to x अगर first number x है तो second number क्या होगा second number x plus 3 भी हो सकता है या फिर x minus 3 भी हो सकता है या विलेट कर लिए then second number equal to यहां पर माँ गर लेते हैं x plus 3 अभी हम x plus 3 भी बना रहा है और फिर एक बार x minus 3 लेके भी बनाएंगे तो पहले इसको देख लिए अब यहां पर देखे according to question, यहां पर question में क्या वला था कि and their product is 504, वो दोनों नंबर का product है, यह है 504, तो यहां पर देखे, दोनों नंबर यहीं दोनों है न, तो दोनों का product करिए, तो यह हो जाएगा x into x plus 3, और इसका product दे रखा 504, यहां पर multiply करिए, तो यह हो जाएगा x square plus 3x, equal to 504, यह 504 को इधाल ले आए, तो हो जाएगा x square plus 3x minus 504, equal to 0, अब यहां पर factorize करिए, 504 को, यह minus 504 को दो नंबर ब्रेक करना है, ताकि multiply करने पर minus 504, और add करने पर plus 3 आजा है, तो यहां पर इसको ब्रेक करिए, और अगर पता नहीं चार रहा, तो यहां पर factorize निकाल यह 504 का, तो यहां से 2 से लगाईए, तो यह हो जाएगा 252, फिर 2 से लगाईए, तो 126, फिर 2 से लगाईए, तो यहां पर हो जाएगा 63, और फिर यहां से लगाईए 3 से 21, फिर 3 से 7, इसको arrange करिए दो नंबर में, तो यहां पर होना चाहिए 7 into 3, 21, और इधर हो जाएगा 3 इन दोने 6 दोने 12 दोने 24 अगर इसको 24 और 21 में एरेंज करते हैं तो तीन का तो गैप है और यहां पर 21 को निगेटिव कर जिए तब यहां पर गाटा के यह जोड़के कितना नचे पलस थिरी तो यह टूट जाएगा एकस स्क्वाइर पलस 24 एकस माइनस 21 एकस और माइनस 504 इकल टू चीरो यहां पर कॉमन लिचे यह दोनों से इधर यह दोनों से तो यहां पर एकस हो जाएगा कॉमन तो यहां पर बचेगा एकस पलस 24 और यहां पर माइनस 21 कॉमन लिचे तो यहां पर हो जाएगा एकस और यह एकस परस 24 दोनों में है तो इसको बाहर निकाली है तो यहाँ पे बज जाएगा X अई सर बचेगा minus 21 equal to 0 अब बारे बारे से 0 पुट करिए तो यहाँ पे हो जाएगा X plus 24 equal to 0 तो यहाँ पे हो जाएगा X equal to minus 24 और इस तरफ हो जाएगा x-21 equal to 0 तो यहां पर हो जाएगा x equal to plus 21 तो यहां पर x का दो भेलू आया 1 आया minus 24 और 1 आया 21 तो बारे बारे से दोनों भेलू को put करना होगा तो यहां पर put करिए भेन x equal to minus 24 और एक तरफ हो जाएगा भेन x equal to 21 तो यहां पर ध्यान दिजेगा first number को आप x माने थे और x का भेलू है minus 24 तो यहां पर हो जाएगा minus 24 और second number था x plus 3 तो यहां पर हो जाएगा minus 24 तो यहां पर हो जाएगा minus 24 तो second number आजएगा minus 21 और इस साइड़े कि first number x था x का भेलू है 21 तो यहां यह 21 और second number है x plus 3 तो यहां पे हो जाएगा 21 plus 3 तो यहां पे हो जाएगा 24 यानि अगर परला नमबर 21 तो second 24 तो यह दोनों के सही है तो यहां पे लिख दीजिए Hence Numbers are यहां पे हो जाएगा minus 24, minus 21 यहां पे और लिखेगा 21, 24 यह दोनों सही है अब इसी का देखिए second method तो यहां पे देखिए second method को हम already बना रखे हैं यहां पे इसमें सिर्फ difference यहां पे है इसमें सिर्फ इसको लिए है x minus 3 उसमें लिए थे x plus 3 इसमें लिए है x minus 3 और इसको आप एक वर देख लिए वीडियो रोग के यहां पे सारा आपको उसी तरीके से सिर्फ यहां पे x minus 3 लिए है और answer भी इसका same ही आया यहां पे भी जो number आया minus 21 minus 24 और 21, 24 आया है तो आप इसको एक वर थ्यान से देख लिए question number 4 यहां पे वो लाया the sum of the two numbers a and b is 15 दो number है एक a है और एक b है दोनों number का sum दे रखा है 15 इसके बाद देखे करा and the sum of their reciprocal 1 upon a and 1 upon b is 3 upon 10 करा यह दोनों number का reciprocal का sum तो reciprocal क्या होगा इसका reciprocal होजाएगा 1 upon a और इसका होजाएगा 1 upon b और इसका reciprocal का sum दे रखा है 3 upon 10 तो हमसे वोला find the numbers a and b तो a और b जो number है वो क्या होगा हो जाएगा a plus b equal to 15 इसको मांद लेज़े equation 1 और second बोला था इसके reciprocal का sum है 3 by 10 तो यहां से इसके reciprocal का sum हो जाएगा 1 upon a plus 1 upon b equal to 3 by 10 इसको मांद लेते equation second यहां पे equation second में थोड़ा सा इसको explain करें यहां पे lcm ले लिजए तो lcm लिजएगा तो यह हो जाएगा a b a से a कटेगा तो यहां पे b आ जाएगा b से b कटेगा तो यहां पे a आ जाएगा equal to 3 upon 10 यहां तो कोई दिकत नहीं है अब दखिए a plus b का भाईलू 15 है न तो यहां पे a plus b के जगा 15 रख सकते हैं तो यहां पे उपर में 15 पूट कर दिजिए upon a b equal to 3 upon 10 और यहां पे ब्रैकेट में लिखते जिएगा from equation 1 तो इससे पता चलेगा आपको कि यह जो भाईलू आया है 15 वो equation 1 से आया है इसके बाद देखिए इसको काटिए पाच बार में तो यहां से a b equal to हो जाएगा 5 इंटो 10 50 इसको मान लिजिए equation 3 आप देखिए equation 1 और equation 3 को आपको मतलों solve करना है तो यहां पर solve करने का दो तरीका है तो बारे बारे से हम दोनों तरीका सीखेंगे तो पहला मेतर देखिए पहला मेतर यहां पर होगा by formula to first method तो यहां पे आपको दो फर्मूला याद रखना है यहांपे देखे फर्मूला होता है पहला a-b के whole square equal to a-b का whole square plus 4ab और second formula होता है a-b के whole square equal to a-b का whole square minus 4ab तो यहांपे आपको यह दोनों फर्मूला याद होना चाहिए, अगर याद नहीं है, तो याद कलीजिए, और याद करना भी ये कोई, बड़ा काम नहीं है, आसानी से आप याद कलीजिएगा, जैसे देखें, साइन का जहांत की बात है, तो यहाँ पे पलस रहेगा, तो यहाँ पे माइनस फिर पलस, यहाँ पे माइनस भाग रहा है, plus, minus, plus यहाँ पे minus, plus, minus बाकि पैटरन तो से मैं यहाँ पे a plus b का whole square है तो यहाँ पे a minus b का whole square plus 4 b, तो आप याद रख सकते हैं आसानी से, तो यहाँ पे इसमें से किसी भी एक formula का use करके आप इसको solve कर सकते हैं, तो जैसे देखें हम यहाँ वाला use कर दोते हैं, यह नीचे वाला formula है a minus b के whole square equal to a plus b का whole square minus 4 b, आप चाहिए तो ऊपर वाला का भी use कर सकते हैं, आप किसी का भी use कर सकते हैं आप का अमर्जी, तो यहाँ पे value put करिए, तो a minus b का value नहीं दे रखाया 200, तो यहाँ पे आजाएगा 200, तो यह हो जाएगा a minus b equal to e square इधर आएगा, तो under root हो जाएगा, इसको minus करेए, तो यहाँ आजाएगा 25 तो यहाँ पे हो जाएगा a minus b equal to plus minus 5 ठीक है, और plus minus 5 का मतलब क्या होता है, यहाँ से दो equation आजाएगा, एक आजाएगा a minus b equal to 5, और एक आजाएगा a minus b equal to minus 5, यहीं आएगा ना, तो यहाँ पे था यह थीरी तो इसको मान लिजे 4 और इसको मान लिजे 5 अब यहाँ पे देखे, आपको equation 1 और equation 4 को equal solve करना, और उसके बाद equation 1 और equation 5 को equal solve करना, तो यहाँ से बारे-बारे से solve करिए, यहाँ पे लिखिए solving equation 1 and 4 और इस तरफ हो जाएगा यहीं पे कल लिजे solving equation 1 and 5, ठीक है दोनों को बारे-बारे solve करना, एक बार 1 और 4 को और एक बार 1 and 5 को तो यहाँ से solve करिए, तो equation 1 को यहाँ पे लिख दे रहा है a plus b equal to 15 है, यह था equation 1 यहाँ पे ध्यान देज़ जाएगा अब देखिए equation 1 और पहले 4 को solve करिए equation 1 and 4 तो यहाँ पे b positive और यहाँ पे b negative, तो दोनों को add कर ज़िए तो यहाँ पे करिए equation 1 plus 4 तो equation 1 था a plus b equal to 15 और equation 4 है a minus b equal to 5 तो यहाँ पे add करिएगा तो a plus b और minus b कट जाएगा तो यहाँ पे आजाएगा 2a equal to 20 तो a का भहलू आजाएगा 10 अब इस a के भहलू को equation 1 में रखिए या 4 में रखिए आपका मज़ी जिसमें 1 है उसमें रखिए हम equation 1 में रख दे रह lieutenant तो put value of a in equation 1 तो equation 1 था a plus b equal to 15 तो यहाँ पे रखिए a plus b equal to 15 तो यहाँ पे a का भहलू कितना 10 है तो यह हो जाएगा 10 plus b equal to 15 तो यहाँ से बताइगा B का भेलू कितना हो जाएगा 10 को अधा ले जाकर माइनस करिए तो B का भेलू 5 हो जाएगा तो जब A का भेलू 10 आएगा तो B का भेलू 5 आजाएगा अब यहाँ पे देखिए अब के बार equation 1 और equation 5 को solve करना आपको equation 1 और 5 को तो यहाँ पे धियान से रेखिएगा यहाँ पे भी minus B और plus B तो दोने equation को add कर लीचे तो यहाँ पे भी हो जाएगा equation 1 plus 5 तो यहाँ पे equation 1 दे रखा A plus B equal to 15 और equation 5 दे रखा A minus B equal to minus 5 अब दोनों को add करें तो plus और minus A बलग खत्म हो जाएगा यहाँ पे हो जाएगा 2A यहाँ पे देखिए 15 minus 5 यह कितना हो जाएगा 10 हो जाएगा तो यहाँ से A का भाईलू बताई है तो A का भाईलू आजाएगा 5 अब इस A के भाईलू को या तो equation 1 में रखे या तो 4 में रखे तो हम 1 में ही रखते हैं यहाँ पे हो जाएगा put value of A in equation 1 यहाँ पे देखिए A plus B equal to 15 है यहाँ पे हो जाएगा A plus B equal to 15 A के जगा 5 पुट करिए तो 5 plus B equal to 15 यहाँ से B का भाईलू बताई है 5 को अधर ले जाएका minus करिए 15 minus 5 10 हो जाएगा तो यहाँ पे B का भाईलू आजाएगा 10 तो यहाँ पे आप देखिए कि जब A का भाईलू 10 आ रहा था तो B का भाईलू आ गिया 5 और जब A का भाईलू 5 आ रहा है तो B का भाईलू आ जाएगा 10 तो यह दोनों सही है अब यहाँ पे देखिएगा यह जो दो equation जो equation बना रहे थे starting में तो एक equation यह बला आया था एक equation 3 आया था तो यह दोनों को solve करने का यह पहला तरीका हुआ अब दूसरा तरीका देखिए तो यहां पे देखे second meter तो equation तो वह ही रहेगा equation तो यह ही बला रहेगा a plus b equal to 15 यह होगा equation 1 और इधर भी वह ही रहेगा 1 upon a plus 1 upon b equal to 3 upon 10 आया था यह था equation second अब यहां पे LCM ले लिजिए जैसे पहले किया थे तो यहां पे LCM हो जाएगा a b a से a कटेगा तो यहां पे b आ जाएगा b से b कटेगा तो a आ जाएगा equal to 3 upon 10 और a plus b का भी दे रखा है 15 तो यहां पे put करें देजिए उपर में 15 upon a b equal to 3 upon 10 और यहां पे लिख देजिएगा from equation 1 अब यहां पे कटेगा यह 5 बार में cross multiply करिए तो यहां पे आ जाएगा a b equal to 50 और उसमें क्या करें थे कि इसको equation 3 मान लेते यहां पे आप क्या करिए कि a का value निकाले तो a का value क्या हो जाएगा 50 upon b हो जाएगा b multiply में तो इधरा के divide में हो जाएगा इसको मान लेते equation 3 इसमें देखे हम formula का use नहीं करेंगे विधावत formula इसको हम solve करेंगे तो अब इस equation 3 का value equation बन में put करिए तो substitution method में क्या होता था कि दो equation दे रखेगा और दोनों में से किसी एक equation से भहलू निकालिए a या b का और उसको second equation ने put करिए तो यहां पे हम substitution method ने use करें जैसे यहां पे दो equation दे रखा था equation 1 और equation 2 तो यहां पे equation 2 से हम क्या किए a का value निकालिए और इसको आप put करना होगा equation 1 में ठीक है तो यहां पे इसको 3 मानिए या ना मानिए आपका मर्ची और यहां पे a का जो value आया है 15 न पहुंद b ऐसे मान ही लिजे कोई दिकत नहे है तो यहां से equation 3 का value equation 1 में put करिए यहां पे हो जाएगा put value of equation 3 in 1 तो equation 1 कितना था equation 1 है a plus b equal to 15 तो यहां से put करिए तो a के जगा पे 15 अपॉन b आ जाएगा तो यहां पे आ जाएगा 15 अपॉन b plus b equal to 15 तो यहां पे देखे cross multiply करिए यह LCM ले लिजे पहले तो b LCM आएगा तो यहां पे आ जाएगा 50 और यहां पे आजाएगा b square equal to 15 अब cross multiply करिए तो यहां पे आजाएगा 50 plus b square equal to यहां पे आजाएगा b into 15 तो 15 b आए इसको इधा ले आएगे तो यहां पे बी square minus 15 b और पहले से था 50 तो यहां पे 50 equal to 0 अब यहां पे 50 को दो नमरें break करना होगा ताकि दोनों को multiply करने पे 50 आजाए और add करने पे minus 50 आजाए तो यहां पे इसको टोड़िए यहां पे यह break हो जाएगा 10 और 5 में और दोनों को रखना होगा negative तो यहां पे ना add करेगा तो minus 50 आएगा तो यहां पे हो जाएगा B square minus 10 B और minus 5 B plus 50 equal to 0 अब common लिजे यहां पे यह दोनों यहां पे यह दोनों तो B common हो जाएगा तो यहां पे बच जाएगा B minus 10 अधर minus 5 common होगा तो यहां पे भी बच जाएगा B minus 10 equal to 0 अब B minus 10 यहां भी और यहां भी, तो b-10 को बाहर निकाली, तो यहां पर बज जाएगा b, और यहां पर बज जाएगा minus 5, equal to 0, अब बारे-बारे से 0 पूट करिये, तो b-10 equal to 0, तो यहां पर हो जाएगा b equal to 10, और इस साइड हो जाएगा b-5 equal to 0, तो यहां पर हो जाएगा b equal to 5, ठीक, अब b का value दो भेलो आया एक भेलो आगिया 10 और एक भेलो आगिया 5 तो इसको put करी equation 1 में ठीक है दोनों भेलो को बारे-बारे से equation 1 में put करें तो यहां पर दखिए भेन बी इक्वल टू टेन आने तो इसको ऐसे लिखिए पूट बी इक्वल टू टेन इन एक्वेशन वन आप किसी में भी पूट कर सकते हैं इसमें भी पूट कर सकते हैं थीरी में भी पूट कर सकते हैं अगर थीरी में पूट करेगा तो और असान है स्वल्वकर नासा नहीं होगा थीरी में ही put करिए 1 में, 2 में, 3 में, जिसमें मैं है उसमें आप put करिए थीरी में ही put करिए तो equation 3 कितना है यह है A equal to 15 upon B तो यहां पर हो जाएगा 15 upon 10 तो यह कटेगा 5 बर में तो यहां से A कभेलू आ जाएगा 5 तो यहां पर आप देख रहे हैं जब B का भेलू 10 है तो A का भेलू आ गिया 5 और second case देखे B का भेलू यहां पर देखे एक 5 आया है तो अभी के बार 5 put करिए तो B यहां पर लिखे put B equal to 5 in equation 3 तो equation 3 था A equal to 15 upon यह 50 upon B तो यहां पर हो जाएगा 50 upon 5 यह कटेगा 10 बार में तो यहां से आजाएगा A equal to 10 तो जब B का भेलू 5 होगा तो A का भेलू 10 होगा आज जब B का भेलू 10 होगा तो A का भेलू 5 होगा तो आप इस तरीके से भी इसको solve कर सकते हैं बिना formula का यूज के हुई Question number 5 यहां पर वोरा the sum of the two numbers is 9 दो नमबर का sum कितना है तो 9 है इसके बाद बोला the sum of their reciprocal is 1 by 2 और दोनों नमबर के reciprocal का sum है 1 by 2 तो वोरा फाइंदा नमबर वो नमबर क्या होगा तो यहां पर देखे दो नमबर का sum दे रखा है 9 तो अगर यहां पर आप देखेगा अगर पहला नमबर 5 होगा तो दूसरा नमबर कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा और अगर पहला नमबर 4 होगा तो दूसरा नमबर कितना हो जाएगा तो उसी परकार अगर पहला नमबर 1 होगा तो दूसरा नमबर है, कितना होगा, यह बताई तो देखें, यहाँ पर जैसे पहला नमबर 5 था तो दूसरा नमबर 4 कैसे आया यह 9 में से 5 को घटा लिजे तभी न फोर आएगा, जैसे पहला यह sum दे रखा है, ठीक है, यह दो नमबर का sum है तो पहला नमबर 5 है, तो इस sum में से पहला नमबर को घटा लिजे, तो दूसरा नमबर आजाएगा यहाँ भी वह हैं चीज़, पहला नमबर 4 था तो दूसरा नमबर कैसे आएगा, तो इस sum में से पहला नमबर, that means 4 को घटा आएगा, तो 9 में स 4 तो अगर पहला नमबर X है तो दुस्टा नमबर हो जाएगा 9-X इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं तो यहाँ पर late करिए तो यह हो जाएगा late the first number इसको मान लिजे X और जब पहला नमबर होगा X तो second number कितना हो जाएगा 9-X तो यहाँ पर जाएगा the second number equal to 9-6 इतना तो आप कहारा समझ में अब देखिए according to question यहाँ पर बोला था कि यह दोनों नमबर के reciprocal का sum है 1 by 2 तो पहला नमबर है X तो इसका reciprocal हो जाएगा 1 upon X दूसरा नमबर है 9-X तो इसका reciprocal हो जाएगा 1 upon 9-X और यह दोनों नमबर के reciprocal का sum है वो है 1 by 2 तो यह equal हो जाएगा 1 by 2 के अब यहाँ पर solve करिए तो इसका LCM ले लिजिए तो X into 9-X LCM हो जाएगा X से X कटेगा तो यहाँ पर आजाएगा 9-X plus यह 9-X से 9 में से X कटेगा तो यहाँ पर आजाएगा X equal to 1 by 2 यहाँ पर दखेए X plus minus है तो यह कर जाएगा उपर हम बचेगा 9 और निचे में multiply करिए तो 9-X minus X square equal to 1 by 2 तो करोस multiply करिए तो यहाँ पर हो जाएगा 18 9 into 2 18 आज़ को 1 से multiply करिए तो यहीं चीज़ रहेगा यहाँ पर हो जाएगा 9-X square अब यह दोनों को इधर लेका आईए तो यहाँ पर हो जाएगा X square positive और 9-X हो जाएगा negative अब पहले से था 18 equal to 0 इसको factorize करिए तो 18 को दोनों में factorize करिए ताकि multiply करने पर 18 और 8 करने पर minus 9 तो यह 6 और 3 दोनों negative रहेगा तो हो जाएगा X square minus 6X और minus 3X और plus 18 equal to 0 यहाँ पर common लेजिए यह दोनों से अइधर यह दोनों से तो यह दोनों में X common दिख रहा तो यहाँ पर हो जाएगा X minus 6 और यह दोनों में कितना common दिख रहा minus 3 तो यहाँ पर भी हो जाएगा X minus 6 equal to 0 अब x-6 दोनों जगा तो इसको बाहर कल लिजी तो इस सेड़ बचेगा x और इस्तरफ बचेगा minus 3 equal to 0 अब बारे बारे से 0 पुट करें तो यहां पे हो जाएगा x-6 equal to 0 तो यहां पे आजाएगा x equal to 6 तो इस सेड़ हो जाएगा x-3 equal to 0 तो यहां पी आजाएगा, x equal to 3 तो x का 2 value आया, x 6 और 1 3 तो बारे-बारे से दोनों value आपको put करना है तो यहां पे हो जाएगा, x equal to 6 और इस्तरफ हो जाएगा, x equal to 3 तो यहां पे ध्यांदे जाएगा, first number को आप x माने थे और x का value is 6, तो यहाँ पर हो जाएगा 1st number 6 और 2nd number था 9-6, तो यहाँ पर हो जाएगा 9-6 तो यहाँ जाएगा 3 यानि पाहला number 6, तो दुसरा number आ जाएगा 3 और इस साह नेखिए, फर्स्ट number तो आप x माने थे और x का value यहाँ पर 3, तो यहाँ जाएगा 1st number 3 और second number था 9-6 तो यहां पर हो जाएगा 9-3 that means 6 तो यहां पर पहला number 3 आ गया तो दूसरा number 6 और यहां पर पहला number 6 था तो दूसरा number 3 आया था तो यहां पर लिखी Hence, the numbers are 3,6 यहां पर यहीं दो number आ रहा है न 3 और 6 आ रहा है हाँ यदि पहला number 3 तो दूसरा number 6 और यदि पहला number 6 तो दूसरा number 3 लेकिन number तो है 3 और 6 ही न तो यह number हो जाएगा 3 और 6 Question number 6 यहां पर बहला 3 consecutive positive integers are the sum of the square of the first and the product of the other 2 is 46 तो करा रहा है यहां पर बहला है कि 3 consecutive positive integer है और इस पर करा रहा है कि 1st का square और अधर जो दो बचा उसका product आपर दोनों को sum करियेगा तो यहां पर आएगा 46 तो बहला कि integer क्या क्या होगा तो यहां पर दियान देजी 3 consecutive positive integer है जैसे अगर पहला 2 है तो दूसरा 3 हो जाएगा और तिसरा 4 हो जाएगा इससे परकार यदि पहला आप 10 लेते हैं तो दूसरा 11 हो जाएगा तिसरा 12 हो जाएगा इस तरीके से 3 लगता रहेगा तो अब बते पहला अगर आप X लेते हैं त आप 1 हो जाएगा तो यहां पहला नमबर था 1 हो जाएगा तो यहां पर फ़स्ट पोजेटिव इंटीजर यहां पर फ़स्ट वाले को X मान ली जी तो जाएगा तो 2 हो जाएगा second x plus 1 हो जाएगा और third positive integer क्या होगा x plus 2 हो जाएगा इसके बाद देखे according to question यहाँ पर ध्यान से समझेगा यहाँ बोला था इस परकार है कि sum of the square of first first positive integer का square तो यहाँ पर first positive integer x है ना तो x का square करिएगा तो कितना हो जाएगा x square हो जाएगा और इसके बाद बोला था and the product of other do और जो दो बचा उसका product तो यहीं दोनों बचा ना तो यह दोनों का product करिए तो यहाँ पर इसका product हो जाएगा x plus 1 into x plus 2 और बोला था यहीं दोनों का जो sum है वो कितना है तो यह है 46 और आपको question समझ में एक बार फेसो देखिए करा था the sum of the square of the first first positive integer का square तो first positive integer x था तो इसका square करिएगा तो x square हो जाएगा and the product of other two यहाँ पर देखिए यह जो sum बोला था यह जो sum बोला है वो किसका किसका sum है तो first positive integer का square का और जो other दो बचा उसके product का तो first का square हो जाएगा x square और दो का product हो जाएगा यह बोला यहीं दोनों का sum बोला था यह दोनों का sum कितना है तो 46 है तो यहाँ पर बीच में plus डाली और जोके 46 के equal होगा अब यहाँ पर calculate करिए तो यह हो जाएगा x square यहाँ पर दोनों को multiply करिए तो पहले x से दोनों में तो यहाँ पर x square plus 6 और फिर 2 से दोनों में तो यहाँ पर हो जाएगा 2x plus 2 ऐसाए तो 46 है रहेगा यहाँ पर देख से x square plus 6 square यह हो जाएगा 2x square और यहाँ पर हो जाएगा 3x अब 46 को इधर लाएगे तो minus 46 तो यहां पर आजाएगा minus 44 equal to 0 अब यहां पर इसको टोड़िए तो first and last को multiply करिए तो यहां पर आजाएगा minus 88 और इसको दो नमर बिरेक करिए ताकि आइट करने पर 3 और multiply करने पर यहीं वहला तर्माय तो इसको टोड़िए 11 और 8 में तो 3 का गैप है और आपको plus 3 चाहिए तो यहां पर छोटा बला को minus में रखें तो यह हो गया 2x square plus 11x minus 8x और minus 44 equal to 0 यहां से common लिजे यह दोनों अधर यह दोनों तो यहां पर आपको दिख रहा है common कितना है x है तो यहां पर बज़एगा 2x plus 11 और इस side common लिजे तो यहां पर minus 4 common लेना होगा तो यहां पर बज़एगा 2x plus 11 equal to 0 अब देखे 2x plus 11 यहां भी और यहां भी तो इसको बाहर निकाल लिजे तो 2x plus 11 बाहर आज गया तो यहां पर बच गया x और इस side बच गया minus 4 equal to 0 अब यहां पर बारे बारे से 0 put करेए तो 2x plus 11 equal to 0 तो x equal to आ जाएगा minus 11 by 2 और यहाँ पर put करिए x minus 4 equal to 0 तो यहाँ पर आ जाएगा x equal to 4 अब यहाँ पर देखें यह negative आला भैलू होगा हमसे बोला था positive integer न और ऐसे भी 11 by 2 integer है ही नहीं तो यह तो ऐसे भी नहीं होगा और यह साथ साथ negative भी है देखें आपको यह रखना है कि decimal का भैलू या फिर fraction का भैलू यह सब integer नहीं होता है decimal का भैलू या fraction का भैलू यह सब integer नहीं होता है तो यहाँ पर put करना होगा then x equal to 4 तो यहाँ पर ध्यान दिजेगा first positive integer को आप X माने थे और X का भीलू कितना 4 है तो यहाँ पर यह हो जाएगा 4 Second positive integer X plus 1 था तो यह हो जाएगा 4 plus 1 That means 5 और जो third था वो था X plus 2 तो यहाँ पर हो जाएगा 4 plus 2 तो यहाँ जाएगा 6 यहाँ पर देखे यह तीनों लगातार ने है 4, 5, 6 यह तीनों लगातार है Question number 7 यहाँ पर बोला The difference of the squares of two numbers is 88 दो number के square का difference is 88 यहाँ बोला इसके बाद If the larger number is 5 less than to which the smaller number यहाँ पर धियान दिजेगा यहाँ पर बोला है कि जो larger number है वो smaller number के दूगना से 5 कम है हमेशा यह रखेगा जिससे compare किया उसी को x मानना है यहाँ पर smaller number से compare किया है तो smaller number को आपको x मान लेना है हमेशा रखे जिससे compare करेगा मतलब जिससे बोलेगा कि 15 ज्यादा या 10 कम कुछ भी इस तरह किस बोल सकता है तो जिससे compare करेगा उसी को x मानना यहाँ पे smaller number से compare किया है तो smaller number को x मा लीजे तो यहाँ पे हो जाएगा late the smaller number equal to x तो यहाँ पे बताई यह larger number कितना हो जाएगा then larger number equal to यहाँ पे देखें larger number के बारे में बोला था कि यह smaller number के दूगना से 5 कम है तो smaller number है x तो इसका दूगना हो जाएगा 2x और इससे 5 कम, तो 5 को माइनस करना होगा क्योंकि इसके दूगना से 5 कम है तो यह हो जाएगा 2x माइनस 5 अब दखिए according to question यहाँ भी बोला था कि the difference of the square of two numbers is 88 दो number के square का difference है 88, तो यहाँ पे दो number यहीं दोनों है तो इसके square का difference होगा 88 और हमेशा यहाँ रखेगा, जब भी आप घटाइएगा तो बड़ा मेंसे छोटा घटाइएगा तो बड़ा number यह बला है और छोटा यह बला है तो इसका square हो जाएगा 2x माइनस 5 का whole square और इसका square हो जाएगा x square और इसका जो difference है वो दे रखा है 88 इतना तो आपको आरा समझ भे इसके बाद, इसको calculate करिए तो यहाँ पर a minus b के whole square पर इसको टोड़िए तो यहाँ पर हो जाएगा a square 4x square plus b square तो यहाँ पर 25 आज जाएगा minus 2ab तो 2 into 2x into 5 तो यहाँ पर हो जाएगा 5 इंदा दूने 20x और यहाँ पर minus x square equal to 88 अब यहाँ पर देखे 4x square minus x square कितना हो जाएगा 3x square और minus 20x और 88 को इधा लाएगा तो पर इसको calculate करिएगा तो minus 63 आ जाएगा equal to 0 अब यहाँ पर first and last को multiply करिए तो यहाँ पर हो जाएगा minus 63 into 3 यहाँ पर थोड़ा सा इसको factorize करिए 63 को लिखेगा 21 into 3 और 21 को 7 into 3 तो 7 into 3 यह हो जाएगा और into 3 इस तरी के से अब इसको arrange कर लिज़े दो नमबर में ताकि add करने पर minus 20 आए तो यहाँ पर रखे तिंतिया नो नोतिया 27 और 7 और minus 20 आए तो 27 को negative करना होगा तो भी ना add करेगा तो minus 20 आएगा तो यह तूट जाएगा 3x square minus 27x plus 7x minus 63 equal to 0 अब यहाँ पर common लिज़े इधर यह दोनों से और इधर यह दोनों से तो यहाँ पर common आपको दिख रहा 3x तो यहाँ पर बज़एगा x minus 9 और यहाँ पर 7 common लिज़े तो यहाँ पर बज़एगा x minus 9 equal to 0 अब x minus 9 दोनों तरफ है तो x minus 9 को बाहर निकाल लिज़े तो x minus 9 जो बाहर आएगा तो यहाँ पर बज़एगा 3x और यहाँ पर बज़एगा plus 7 equal to 0 अब बारे-बारे से 0 put कर जिज़े तो यहाँ पर हो ज़एगा x minus 9 equal to 0 तो यहाँ पर हो ज़एगा x equal to 9 और इस साइड हो ज़एगा 3x plus 7 equal to 0 तो यहाँ पर हो ज़एगा x equal to minus 7 पूंट तो x का दो भेलू आरा 9 और एक आरा minus 7 हो आए तो यहाँ पर बारे-बारे से दोनों भेलू पूट करिए equal हो ज़एगा x equal to 9 और equal हो ज़एगा x equal to minus 7 upon 3 तो यहाँ पर धियान दिज़ेगा smaller number को आप माने थे x और x का भेलू यहाँ पर 9 है तो यहाँ ज़एगा 9 और जो larger number था 2x minus 5 तो 9 into 2 18 यहाँ पर हो ज़एगा 18 minus 5 तो यहाँ पर smaller number 9 होगा तो larger number हो ज़एगा अब इस तरफ देखिए जब x का भेलू minus 7 by 3 तो smaller number थो x है तो यह हो ज़एगा minus 7 by 3 और इसको जब decimal में बतली गा तो यहाँ ज़एगा minus 2.3 और यहाँ पर देखिए larger number में क्या हो ज़एगा तो यह हो ज़एगा तो यह हो ज़एगा 2 into x का ज़एगा minus 7 upon 3 और minus 5 तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर multiply करें तो यह हो ज़एगा minus 14 upon 3 minus 5 तो यहाँ पर देखिए l similarly is 3 तो यहाँ पर minus 14 तो यहां पर smaller number आ रहा है माइनस 2.3 और larger नमर आ रहा है माइनस 19.2 क्या यह possible है अच्छा इक शी आप हमको पहले बताइए इसको पहले बता है माइनस 15 बढ़ा है यह फिर माइनस 10 बढ़ा है तो माइनस 10 बढ़ा होगा यह न बढ़ा होगा और यह छोटा हो जाएगा आपको हमेशा यह एकना है कि निगेटी में अगर नमबर 2 है तो वो छोटा रहेगा और जो छोटा है वो बड़ा रहेगा निगेटी में उल्टा हो जाता है जैसे जैसे आप निगेटी में आगे क्यों बढ़ेगा उसका भेलू घर्टते चला जाता है तो negative में जो number बड़ा दिख रहा है वो छोटा होता है और जो number छोटा दिख रहा है वो बड़ा होता है और यहाँ पर देखिए minus 9.6 है तो यह तो छोटा हो जाएगा यह small हो जाएगा और यह minus 2.3 यह big हो जाएगा अब यहाँ पर बताएगे smaller number का भेलू आगिया बड़ा और larger number का भेलू आगिया छोटा यह कैसा possible है आप खोश सोचे इस चीज़ को जब smaller number का भेलू है यह smaller number है तो इसका भेलू छोटा आना चाहिए ना यह larger number है तो इसका भेलू बड़ा आना चाहिए तो smaller number 9 होगा और larger number 13 होगा Question number 8 यहां पे बोलाया the sum of the squares of two consecutive odd number is 394 कराया कि 2 consecutive odd number के square का sum है 394 तो कराया कि वो number क्या होगा तो 2 consecutive odd number है न यहां पे बोलाया 2 consecutive odd number यहां पे देखेगा ध्यान दिजेगा यह positive या negative कुछ नहीं बोला है तो odd number positive भी होता है और negative होता है जैसे 12 यह 12 ने 13 यह क्या है odd number है और minus 13 भी क्या है odd number है अगर हम 9 की बात करें तो यह 9 भी odd number है और minus 9 भी odd number है तो यहां पे सिर्फ odd number का बात हुआ है positive और negative का बात नहीं हुआ है और यहां पे बोला consecutive odd number है जैसे अगर पहला और नमबर 3 है तो दूसरा कितना हो जाएगा 5 हो जाएगा अगर पहला 7 है तो दूसरा कितना हो जाएगा 9 हो जाएगा तो इसी परकार पहला अगर X है तो दूसरा कितना हो जाएगा X प्लस 2 हो जाएगा क्योंकि odd number जो अगला आएगा वो 2 add करने पर ही आएगा पहले बाला में जैसे यहाँ पर पहला 3 था तो जो सा 5 कैसा है जब 3 में 2 add करिएगा यहाँ पर पहला 7 था तो इसमें भी 2 add करिएगा तो यह दूसरा नहीं आ जाएगा तो उसी परकार पहला यदि x है तो इसमें 2 add करिएगा x में तो यह दूसरा आ जाएगा तो x में 2 add करिएगा तो कितना होगा x plus 2 होगा तो यहाँ पर आप late करिए तो यहाँ पर हो जाएगा late the first odd number x पहला odd number x मालेजी and second consecutive odd number कितना हो जाएगा यह हो जाएगा x plus 2 अब देखिएगा according to question यहाँ पर बोला था कि the sum of the square of two consecutive odd number is 394 दो consecutive odd number के square का sum है 394 तो यहाँ पर देखिए इसका square हो जाएगा first बाले का x square और second बाला का हो जाएगा x plus 2 का whole square इसका sum दे रखा है 394 तो यह 394 की equal हो जाएगा अब यहाँ पर इसको derive करिए तो यह हो जाएगा x square इसको a plus b के whole square पर टोड़िए तो a square plus b square plus 2ab तो यहाँ पर आएगा 4x equal to 394 तो यह हो जाएगा 2x square plus 4x और यहाँ पर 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 इसको इधाला के minus करिए तो यहाँ पर हो जाएगा minus 390 equal to 0 अब यहाँ पर दो common ले लिजे तो यहाँ पर बज़ जाएगा x square यहाँ पर आएगा 2x इस साइड कितना आएगा 195 equal to 0 अब 2 इधर multiply में तो इधर आके divide में हो जाएगा 0 upon 2 0 तो यहाँ पर हो जाएगा x square plus 2x minus 195 equal to 0 अब यहाँ पर first last को multiply करें तो minus 195 ही रहेगा इसको दो नमरे break करना है ताकि add करने पर plus 2 और multiply करने पर यहाँ बला नमबर आ जाए तो यहाँ पर देखिए इसका factorize करें तो 5 से लगाईए 39 इसके बद 3 से लगाईए 13 तो यहाँ पर 2 का gap चाहिए ना तो यहाँ पर 15 और 13 में यह break हो जाएगा तो 2 का gap आजाएगा 15 और 13 और 13 को negative रखेगा तभी ना इसको जोड़ेगा तो यह plus 2 आएगा तो यहाँ पर यह तूट जाएगा x square plus 15 x minus 13 x और यहाँ पर minus 195 equal to 0 इसके बाद दखिए यहाँ पर यह दोने से common अधर यह दोने से common लिजे तो यहाँ पर x common हो जाएगा तो यह बच जाएगा x plus 15 और इस साइड minus 13 common हो जाएगा तो यहाँ पर यह बच जाएगा x plus 15 equal to 0 अब x plus 15 इधर भी और इधर भी इसको बाहर कर लिजे तो जब x plus 15 को आप बाहर करेगा तो यहाँ पर बच जाएगा x और यहाँ पर बच जाएगा minus 13 equal to 0 अब बारे बारे से 0 put करिए तो यहाँ पर हो जाएगा x plus 15 equal to 0 तो x equal to हो जाएगा minus 15 और इस सेड हो जाएगा x minus 13 equal to 0 तो यहां पे हो जाएगा x equal to 13 तो दो भेलू आ गया 1 minus 15 और 1 13 तो बारी बारी से दोनों put करिए तो एक बार हो जाएगा भेन x equal to minus 15 और एक बार हो जाएगा भेन x equal to 13 तो यहां पे धियान दिजएगा यहां पे first order number आप x माने थे और x का भेलू है minus 15 तो यहां पे हो जाएगा minus 15 और second consecutive order number था x plus 2 तो यहां पे हो जाएगा minus 15 plus 2 तो यहां पे आजाएगा minus 13 तो जब first minus 15 रहेगा तो second minus 13 और इस तरह आप आएए तो यहां पे first order number x है और x का भेलू 13 तो यहां पे हो जाएगा 13 और second consecutive order number था x plus 2 तो यह हो जाएगा 13 पलस 2 तो यहां पर हो जाएगा 15 तो यदि पहला रहेगा 13 तो second रहेगा 15 तो यह हो गया positive में और यह हो गया negative में और यहां पर question में सिर्फ odd number का बात क्या है यह ने बोला कि positive odd number या फिर negative odd number तो यहां पर दोनों अंसर सही है तो यहाँ पर हो जाएगा Hence Odd Numbers are यह हो जाएगा 13,15 या फिर हो जाएगा Minus 15, Minus 13 यहाँ पर दोनों से यह book में सिर्फ आपको Positive बला दिया है इसका मतलब यह नहीं कि Negative बला होगा है नहीं दोनों होगा Positive बला भी होगा और Negative बला भी होगा अगर कोई आपको बोलता है कि क्यों नहीं होगा तो आप उससे पूछिए कि क्यों नहीं होगा एक रीजन तो होना चाहिए ना क्यों नहीं होगा तो आप उससे पूछिए कि क्यों नहीं होगा Question No.9 यहाँ पर बोरा है The sum of the squares of two consecutive multiple of 7 is 637 कराए कि 27 के दो consecutive multiple के जैसे अगर आपसे बोलेगा कि 2 का multiple क्या होगा 2 का multiple लिखने के लिए बोलेगा तो आप 2 का table लिख देजे जैसे 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 इस तरीके से यह भरते चला जाएगा ठीक है अच्छा 2 का जो multiple है यह तो positive है अगर कोई negative में लिख देगा अच्छा अगर आपसे कोई directly पूछ देगा कि बताई यह 18 है जो 6 का multiple है कि नहीं है जिहान से सुनिएगा हमसे पूछ रहा है कि 18 है जो 6 का multiple है कि नहीं है तो 18 को 6 से डिवाइड दिजे अगर यह कट गया 6 से तो यह होगा otherwise नहीं होगा तो 18 6 से कट जाएगा 3 बार में तो यह 6 है जो 18 का multiple होगा अगर आपसे कोई पूछ देगा कि minus 18 6 का multiple होगा कि नहीं होगा तो यहाँ पे minus 18 को 6 से डिवाइड दिजे और यह यहाँ पे कट जाएगा minus 3 बार में तो यह बिलकुल होगा ही होगा तो negative number ही multiple होता है positive number ही multiple होता है यहाँ पे आपको ध्यान देना है जैसे आपसे कोई पूछ देगा कि 25 का multiple है कि नहीं है तो इसको 5 से डिवाइड दिजे तो यह बिलकुल कट जेगा 4 बार में तो यह multiple होगा अगर कोई पूछ देगा आपसे कि minus 25 5 का multiple है कि नहीं है तो इसको 5 से डिवाइड दिजे तो यह कट जेगा minus 5 बार में तो यह बिलकुल इसका multiple होगा तो इस तरीके से negative number ही multiple होता है और positive number ही multiple होता है यह चीज़ आपको notice कर लेना है तो यहाँ पे बोला था 7 का multiple तो जिससे 7 का multiple आप लिखेगा तो क्या लिखेगा 7 का table लिखे 7, 14, 21 और हो जाएगा 28, 35 इस तरीके से यह बशते चला जाएगा और बोला था consecutive multiple है 2 consecutive multiple है मतलब 2 लगातार है तो अगर पहला 7 है तो दूसरा कितना हो जाएगा 14 हो जाएगा अगर पहला 14 है तो दूसरा 21 यानि अब देख रहे हैं कि अगर कोई भी दो लगातार लिखेगा तो दोनों के बिच्वें कितना का गाइप है 7 का गाइप है यानि पहला 14 तो दूसरा इससे 7 ज्यादा अगर यह दुनों लिखेगा तो पहला 21 लेट the first multiple of 7 equal to यहां पर x मालेजी 7 का जो पहला multiple है वो है x तो इसका जो consecutive multiple होगा वो क्या हो जाएगा x plus 7 हो जाएगा यह आपको आज वा समझ में इतना इसके बाद देखिए according to question तो यहां पर देखिएगा according to question में क्या वोला था कि the sum of squares of the consecutive multiple of 7, 637 करा कि 7 के 2 consecutive multiple के square का sum 637, तो यहां पे 2 consecutive multiple यह दोनों है, तो इसका square का sum, तो x का square हो जाएगा, x square और x plus 7 का square करेगा, तो इसका whole square हो जाएगा, और इसका जो sum है यह है 637 तो इस तरीके से हो जाएगा आप इसको derive कर लिजिए, तो यह हो गया x square, यहां पे a plus b के whole square पे टोरिए, तो a square plus b square plus 2ab, तो यहां पे हो जाएगा 14x equal to 637 तो यह हो जाएगा x square plus x square, यह हो जाएगा 2x square plus 14x और 637 को इधा लाके minus करेए, तो 49 minus 637 तो इसको calculate करेएगा तो 588 आजाएगा equal to 0 तो यहां से 2 common लिजिए, तो 2 common लिजिएगा तो यह हो जाएगा x square plus 7x और यहां पे बजाएगा minus 294 equal to 0 यहां पे 2 को इधाला के 0 करेए तो यह हो जाएगा x square plus 7x minus 294 equal to 0 अब यहां पे factorize करेए, तो first and last को multiply करेए, यह minus 294 ही रहेगा इसको दो नमरे break करना है ताकि add करने पे plus 7 आए multiply करने पे यह ही नमर आजाए तो यहां पे इसको factorize निकाल लिजिए यहां पे लगाए 2 से यह कटेगा 147 इसको बढ़ाए 3 से तो 49 और इसको बढ़ाए 7 से तो इसको दो नमर में arrange करेए तो यहां पे यह हो जाएगा 7 इंटो 3, 21 और 1, 7 इंटो 240 यहां पे 21 और 14 यहीं दो नमर में यह arrange होगा और आपको चैए पलस 7 तो यहां पे इसको कर जाएगा माइनस में तो 21 माइनस 14 कितना हो जाएगा पलस 7 हो जाएगा तो यह तो जाएगा एकस स्क्वाइर पलस 21 एकस माइनस 14 एकस माइनस 294 अब यहां पे यह दोनों से कॉमन तो एकस कॉमन लिजे तो यहां पे बज़ेगा एकस पलस 21 इदर से माइनस 14 कॉमन लिजे तो यहां पे बज़ेगा x plus 21 equal to 0 अब यहाँ पे भी x plus 21 यहाँ पे भी x plus 21 तो इसको बाहर निकाली तो x plus 21 बाहर आ जाएगा तो यहाँ पे बाज जाएगा x एधर बाज जाएगा minus 14 equal to 0 अब बारी बारी से 0 पूट करिए तो यहाँ पे हो जाएगा x plus 21 equal to 0 तो यहां से हो जाएगा x equal to minus 21 आइस साइड हो जाएगा x minus 14 equal to 0 तो यहां पे हो जाएगा x equal to plus 14 तो x का दो भेलू आएगा 1 minus 21 और 1 14 तो बारे बारे से दोनों put करना होगा तो यहां पे put करिए 2n x equal to minus 21 और इस्तरफ हो जाएगा 2n x equal to 14 तो यहां पे ध्यान दिजएगा first multiple of 7 आप x माने थे और x का value minus 21 तो यहां पे हो जएगा minus 21 और consecutive multiple of 7 क्या था? x plus 7 तो यहां पे इसको calculate करीए तो यहां जएगा minus 14 तो एक आजएगा minus 21 तो second आजएगा minus 14 अचा इस तरफ देखें x का value जब 14 put होगा तो यहां पे first multiple of 7 क्या था? x था तो x का जएगा आजएगा 14 और यहां पे consecutive multiple of 7 क्या था? x plus 7 तो यह हो जएगा 14 plus 7 that means 21 तो यहां पे positive ला हो जएगा 14 और 21 और negative में हो जएगा minus 21 और minus 14 देखें, यहां पे आप घबरायेगा नहीं कि negative ला नहीं होगा बुक में सिर्फ positive ला अंसर दिया है इसका मिलब यह नहीं कि negative ला नहीं होगा negative ला भी होगा ठीक है? क्यों होगा? क्योंकि आपको तो simple सा logic पता है कि multiple जैसे minus 21 है और आप से कोई पूछ रहा कि minus 21 7 का multiple है कि नहीं है? तो आप इसमें सिर्फ साथ से डिवाइड करिए अगर यह साथ से कट गया तो बिल्कुल होगा और यह कटेगा है कटेगा minus 3 बार में यह कटेगा तो यह बिल्कुल इसका multiple होगा यह negative multiple हो जाएगा और यहाँ पे बुक में यह नहीं बोला है यह 14,21 दोनों सही है